अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to our Hindi class. तो बच्चों, आज हम जो पाठ पढ़ने वाले हैं, उस पाठ का नाम है बरसती बूंदों का घर मेघालय। तो आज हम मेघालय इस सिटी के बारे में, स्टेट के बारे में अधिक जानकारी लेंगे। पेज नंबर 106 मेघालय भारत के उत्तर पूर्व में स्थित सात राज्यों में से एक राज्य है। मेघालय जो है भारत के उत्तर पूर्व यानी नॉर्थ में और ईस्ट में इस तरफ़ मेघालय राज्य है, मेघालय स्टेट है। ये सात राज्य सात बहनों के नाम से भी जाने जाते हैं। इनके नाम है अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा। तो ये जो सात राज्य है, ये जो सात स्टेट है, ये सात बहनों की तरह जाने माने जाते हैं। इन सब की अलग अलग विशेषता है। जैसे अरुणाचल प्रदेश को उगते सूरज की भूमि कहा जाता है, क्योंकि यहाँ उगता सूरज सबसे पहले दिखाई देता है। नागालैंड का प्रमुख व्यापार खेती है। मणिपुर अपनी लोकटक झील के लिए प्रसिद्ध है। मिजोरम अपने बैम्बू नृत्य और बाँस के व्यापार के लिए प्रसिद्ध है। प्रसिद्ध यानी मशहूर, फ़ेमस। त्रिपुरा में प्रसिद्ध ऊनाकोटी मंदिर है। असम में फ़सल से जुड़ा प्रमुख त्यौहार बिहू माना जाता है। मेघालय में चेरापूंजी में एक पुल है जो पेड़ की जड़ों से बना हुआ है। मूसलाधार बारिश और बाढ़ आने पर भी यह मजबूती से कायम है। तो इन जो चार अलग अलग राज्य है, इन चार अलग सात जो अलग अलग राज्य बताए गए हैं, उन राज्यों की हमें अधिक जानकारी दी गई है कि वहाँ पर क्या सब में ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो उसके बाद आज हम जो हम जो पाठ में आज पढ़ने वाले हैं वो मेघालय मेघालय राज्य के बारे में हम अधिक जानकारी इस पाठ के ज़रिए लेने वाले हैं। भूगोल भूगोल यानी ज्योग्राफी, यानी इस स्टेट में, इस राज्य में क्या क्या प्रसिद्ध है, क्या क्या पाया जाता है, इसके बारे में बताया गया है। मेघालय मतलब बादलों का घर। यह भारत के उत्तर पूर्व में बसा है। यह इतना खूबसूरत है कि इसे पूरब का स्कॉटलैंड कहा जाता है। आपने स्कॉटलैंड सुना होगा कि बहुत ही खूबसूरत स्टेट है। तो उसी तरीके से मेघालय को स्कॉटलैंड भी कहा जाता है, क्योंकि मेघालय भी बहुत खूबसूरत राज्य है।
यह वर्ष में नौ माह वर्षा होती है। यहाँ पर जो है नौ महीने बारिश ही रहती है, इसलिए इसका नाम बरसती बूंदों का घर भी है। इसके उत्तर में आसाम है और दक्षिण में बांग्लादेश। मेघालय पहले आसाम राज्य का हिस्सा था। पहले मेघालय आसाम में आसाम का एक हिस्सा था, पर जब 21 जनवरी 1972 को विभाजित कर नया राज्य बनाया गया, लेकिन इसे आसाम से अलग करके एक नया राज्य यानी एक नया स्टेट का नाम दिया गया। मेघालय मूलतः एक पहाड़ी राज्य है। यहाँ पर मेघालय में सिर्फ ज़्यादातर आपको पहाड़ी दिखाई देंगे। ये एक पहाड़ी राज्य है, पहाड़ी स्टेट है। इस राज्य के करीब एक तिहाई हिस्से पर जंगल है। एक तिहाई हिस्सा यानी वन फोर्थ वन फोर्थ हिस्सा सिर्फ जंगलों से घिरा हुआ है। इन जंगलों में भांति भांति के पशु पक्षी रहते हैं, यानी अलग अलग तरह के पशु पक्षी इन जंगलों में पाए जाते हैं। यहाँ पेड़ पौधों, फल फूलों की भी विविध प्रजातियाँ पाई जाती है, यानी अलग अलग तरह तरह के पेड़ पौधे, फल फूल भी इन जंगलों में पाए जाते हैं। मेघालय की राजधानी शिलांग है। मेघालय की राजधानी कौन है, कौन सी है? शिलांग, जो कि देश का तेईसवां सबसे बड़ा शहर है। जनजातियाँ जनजातियाँ यानी यहाँ पर किस किस तरह के लोग पाए जाते हैं। मेघालय के लोग बेहद साधारण और मेहमान नवाज होते हैं, यानी बहुत ही सादे सिंपल होते हैं और अगर उनके यहाँ कोई मेहमान आए तो वो उनकी अच्छी तरीके से इज्जत अफजाई करते हैं, यानी मेहमान नवाजी करते हैं। मेघालय की मुख्य जनजाति यानी वहाँ के जो जैसे यहाँ पर अपने महाराष्ट्र में हिंदू, मुस्लिम ऐसे अलग अलग तरह के कास्ट होते हैं, तो वहाँ पर उनके यहाँ पर अलग अलग तरह की जनजातियाँ जैसे खासी, गारो और जयंतिया है। कौन कौन सी जनजातियाँ है? खासी, गारो, जंतिया। खासी और जंतिया जनजाति के लोगों का विश्वास एक ऐसे परंपरागत व्यवस्था में है जिसमें वंश का वंश का पता महिलाओं से लगाया जाता है और महिलाएँ उत्तराधिकारी भी होती हैं। तो इन इस आ, ये जो है गारो, ये खासी और जनजातीय, इसमें जो महिलाएँ होती है वो घर की मेन मुख्य होती है और इनसे ही उनके खानदान का पता लगाया जाता है, महिलाओं से ही। गारो जनजाति की वंश व्यवस्था में सबसे छोटी बेटी को परिवार की संपत्ति विरासत में मिलती है। तो जो गारो जनजाति है, उसमें उसमें जो जो घर है, जो फैमिली है, उसमें जो भी छोटी बेटी होती है, उसको पूरी संपत्ति यानी पूरी जायदाद दी जाती है, उसके नाम की जाती है। उन्हें नोकना की उपाधि दी जाती है, जिसका अर्थ होता है घर के लिए। हालाँकि अगर माता पिता चाहे तो किसी दूसरी बेटी को भी विरास, वारिस बना सकते हैं। तो ये उनके घर वालों पर होता है कि वो किसी और को भी अपने घर का वारिस बना सकते हैं। उत्सव, यानी यहाँ पर कौन कौन से फेस्टिवल मनाए जाते हैं मेघालय में? मेघालय में कई उत्सव बड़े धूमधाम से मनाए जाते हैं। जिस तरीके से हमारे महाराष्ट्र में दिवाली ईद उल फित्र, क्रिसमस, ये बड़े धूमधाम से मनाए जाते हैं। तो उसी तरीके से मेघालय में भी ऐसे बहुत से उत्सव है जो बड़े फेस्टिवल्स है जो बड़े धूमधाम से मनाए जाते हैं। नृत्य का खासियों के जीवन से काफ़ी गहरा संबंध है। गाँवों में समूह आपस में मिलकर नृत्य करते हैं। यहाँ पर देखिए आप लोगों को चित्र दिखाया गया है। तो ये अपना फेस्टिवल कैसे मनाते हैं? नृत्य करके, यानी नाच करके, नाच कर। मेघालय के पूर्वी हिस्सों में मुख्यतः जनजातीय, जनजातियाँ, जनजाति रहती है। इनका एक उत्सव है बेहदी, बेहदीन खलाम। इसका भाव अर्थ है बीमारियों बीमारियों तथा गरीबों को वृक्षों तथा प्रकृति की सहायता से दूर भगाना। यानी इनका जो आ, मतलब है ये फेस्टिवल मनाने का तो ये फेस्टिवल मना के ये बताना चाहते हैं कि हमें बीमारियों से और हमें प्रकृति से हर एक चीज़ को दूर भगाना चाहिए। हजारों वर्षों से यह उत्सव प्रतिवर्ष वर्षा ऋतु में खेतों के बुआई करने के बाद मनाया जाता है। तो ये जो फेस्टिवल है ये कब मनाते हैं? बारिश के दिनों में, वर्षा ऋतु में, फसल लगाने के बाद, जब वो बीज बोते हैं खेत में, उस बीज को बोने के बाद वो इस फेस्टिवल को मनाते हैं। जलवायु यानी यहाँ का क्लाइमेट कैसा होता है? मेघालय की जलवायु उपोष्ण और आर्द्र है, यानी यहाँ की जो क्लाइमेट है वो बहुत ही अच्छा होता है और ठंडा होता है। मेघालय घूमने का सबसे अच्छा समय मार्च से जुलाई के बीच का रहता है। मेघालय का एक ऐसा गांव है जो सर्वाधिक बारिश के लिए जाना जाता है, जहां साल भर बारिश होती है। तो मेघालय में एक ऐसा गांव है जहां पर साल भर बारिश होती है। यह विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है। ये दुनिया का सब में ज़्यादा बारिश वाला स्थान है।
Guinness book of world record में इसका नाम दर्ज है। तो आप लोगों को पता होगा कि गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में इसका नाम दर्ज है कि यहाँ पर साल भर बारिश ही रहती है। इसका नाम है मानिस राम। क्या नाम है उस गांव का? मासिन राम। मासिन राम। यह अपनी प्रकृति सुंदरता और अधिक वर्षा के कारण प्रसिद्ध है। तो ये किस लिए प्रसिद्ध है कि यहाँ पर ज़्यादातर बारिश होती है और ये बहुत ही सुंदर गांव है। यहाँ प्रतिवर्ष लगभग चार सौ छियासी इंच बारिश होती है, यानी यहाँ पर हर साल जो है इतनी बारिश होती है। मासिन राम की रिकॉर्ड तोड़ बारिश में से नब्बे फीसद बारिश महज छः महीने के भीतर हो जाती है। मई से अक्टूबर के बीच यहाँ जुलाई में सबसे ज़्यादा बारिश होती है। दिसंबर से फरवरी के बीच यहाँ बहुत कम बारिश होती है। अधिक बारिश की वजह से शायद मेघालय को भारत का सबसे नम राज्य भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर सब में ज़्यादा बारिश होती है। यहाँ बंगाल की खाड़ी की वजह से काफ़ी ज़्यादा नमी और लगभग एक हज़ार चार सौ इक्यानवे मीटर की ऊंचाई वाले खासी पहाड़ियों की बदौलत यह नमी नमी जैसे यहाँ रच बस गई है। यह काफ़ी हरियाली है, मुग्ध करने वाले जल प्रपात है और इससे गिरने वाले झरने के नीचे आकर्षक पहाड़ी गुफाएं हैं। तो आपने देखा होगा जहाँ पर इतनी ज़्यादा बारिश होंगी वहाँ वो इलाका, वो स्टेट, वो राज्य तो नम ही रहेगा और वहाँ पर झरनों से गिरता हुआ पानी पाया जाता है जिसके नीचे गुफाएं होती है। जलवायु चेरापूंजी। चेरापूंजी का क्लाइमेट किस तरीके किस तरह से होता है? मासिनराम से लगभग 10 मील पूर्व में स्थित है चेरापूंजी। स्थानीय लोग चेरापूंजी को सोहरा नाम से जानते हैं। तो चेरापूंजी किस नाम से जाना जाता है? सोहरा। यह दुनिया की दूसरी सबसे नमी वाली जगह है। यह औसतन बारिश मासिनराम में से लगभग 100 मिलीमीटर कम होती है। दुनिया भर में सबसे ज़्यादा बारिश वाले ये दोनों जगह मेघालय में मौजूद है। तो जहाँ पर सब में ज़्यादा बारिश होती है वो वो गांव, वो राज्य मेघालय में ही मौजूद है। इसलिए इसे बरसाती बूंदों का घर कहना गलत ना होगा। ये पूरा इलाका हमेशा बादलों से घिरा रहता है।
खासी हिल्स में स्थित चेरापूंजी में घुसते ही बादल आपके वाहन में घुस आते हैं। तो बादल इस तरीके से पाए जाते होते हैं वहाँ पर कि हमें ऐसा लगता है कि हम बादलों के अंदर ही अपनी गाड़ी चला रहे हैं। झिमझिम करती बारिश और बारिश की वजह से चारों ओर तिलसम सी छाई सुंध मन मोह लेती है। तो पता है आप लोगों को जब बारिश होती है तो मीठी की प्यारी सी खुशबू हर जगह फैल जाती है। चेरापूंजी समुद्र तल से लगभग चार हजार फुट की ऊंचाई पर है। आंकड़ों के अगर बात करें तो आजकल चेरापूंजी में साल में औसतन 180 दिन बारिश होती है, लेकिन जून से लेकर सितंबर महीने तक जोरों की बारिश होती है। ज़्यादातर बारिश रात में ही होने की वजह से पर्यटक बिना भीगे दिन में इस शहर की सैर कर सकते हैं। तो ज़्यादातर बारिश जो है वो रात के वक्त ही होती है, तो जो टूरिस्ट होते हैं वो दिन में घूम सकते हैं। रोचक तत्व यानी यहाँ का जो सब में ज़्यादा आकर्षित चीज़ है वो कौन सी है? इस बात पर विश्वास करना बहुत बड़ा मुश्किल है कि इतनी बारिश होने के बावजूद यहाँ पानी की तंगी रहती है। तो और ऐसे अक्सर सर्दी के मौसम में होता है। तो रोचक तत्व यानी जानने की ये एक आकर्षक बात है, ये एक आश्चर्य की बात है कि सब में ज़्यादा बारिश दुनिया में सब में ज़्यादा number one number one world में जहाँ पर सब में ज़्यादा बारिश होती है वहाँ पर ही पानी की कमी पाई जाती है और सर्दी के दिनों में ही पानी की कमी पाई जाती है। यहाँ लोग बेंत से बने छाते जिन्हें कनूप कहते हैं, बेंत यानी एक लकड़ी होती है जिससे बने हुए छाते होते हैं, साथ में रखते हैं ताकि शरीर हमेशा ढका रहे और वे बारिश के दौरान भी लगातार काम करते रहे। यहाँ पर मजदूर अक्सर सड़कों पर बांस और केले के पत्ते से बने छाते को शरीर पर डालकर निकलते हैं। बारिश से सराबोर घाटियों घाटियाँ और छोटे छोटे खूबसूरत पुल यहाँ के खास आकर्षण हैं। स्थानीय लोगों ने पेड़ों की सहायता से पुल भी बना लिए हैं जो समय के साथ उनकी ज़रूरत बन बनते जा रहे हैं। तो यहाँ पर अधिकतर बारिश होने की वजह से लोग क्या करते हैं, वहाँ की जो लकड़ी है उससे और केले के पत्तों से एक ऐसी शील बनाते हैं जिसे वो हमेशा पहने रहते हैं, जिससे वो हमेशा काम कर सके, कभी उनका काम रुके ना।
पेड़ पौधे व जीव जंतु। तो यहाँ पर किस किस तरह के पेड़ पौधे और जीव जंतु यानी पशु पक्षी पाए जाते हैं। बारिश के साथ साथ चेरापूंजी में बड़े मनमोहक फूल भी है, जिसमें करीब 300 अलग अलग किस्म के आकृतिक फूल शामिल है। तो यहाँ पर चेरापूंजी में अलग अलग तरह के फूल पाए जाते हैं। 300 अलग अलग किस्म के फूल पाए जाते हैं। और महा, मांसाहारी पौधे की एक अनोखी जाति, पीचर प्लांट भी पाई जाती है। इसके अलावा यहाँ तरह तरह के जंगली जीव जंतु पाए जाते हैं, जिन्हें देखना जिन्हें देखना बड़ा अच्छा लगता है और घूमने के लिए चूना पत्थर की गुफाएँ हैं और महापाषाण युग के पत्थर भी है। यहाँ संतरे के बड़े बड़े बाग भी है, जिनमें रसीले फल की पैदावार होती है। साथ ही संतरे के स्वादिष्ट प्राकृतिक शहद भी बनाया जाता है। यह सब कुछ मेघालय में पर्यटकों की राह देखता है। तो यहाँ पर अलग अलग तरह के पशु पक्षी भी पाए जाते हैं और घूमने घूमने के लिए यहाँ पर बहुत अलग अलग तरह की गुफाएँ हैं और यहाँ पर संतरे के बहुत से बाग पाए जाते हैं और यहाँ पर संतरों से शहद भी बनाया जाता है। और मेघालय हमेशा टूरिस्ट लोगों की यानी घूमने वालों की, के लिए खुला रहता है। तो बच्चों, आप लोगों को ये पार्ट अच्छे से पढ़ना है और यहाँ पर आप लोगों को कुछ एक्टिविटीज़ दी गई है। तो यहाँ पर आप लोगों को पार्ट अच्छे से पढ़ना है और इसे आप लोगों को पढ़ के इसके उत्तर आप लोगों को ढूँढने हैं। So student, do your homework on time. इंशाल्लाह we will meet in the next class. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।